आज के वीडियो में जानेंगे कि जो फीमेल है उनकी जो प्राइवेट पार्ट है हमेशा गीली क्यों रहती है। कई फीमेल्स को ऐसा लगता है कि क्या उसे कोई बीमारी है, किसी किसी फीमेल्स को ये बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में होता है, क्या वो नॉर्मल है, कब हमें डॉक्टर के पास जाना चाहिए, क्या क्या चीज़ें हमें प्रिकॉशन लेनी चाहिए और क्या क्या चीज़ें करना चाहिए, आज के पर्टिकुलर वीडियो में जानेंगे। वीडियो जो है बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसलिए अंत तक बने रहेगा। हाय गाइस, मैं हूँ प्रीति और आप सभी का हेल्थ टिप्स में स्वागत है। आशा करती हूँ आज का दिन आपका शुभ बीत रहा होगा। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन भी ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि मैं जब भी ऑनलाइन आऊँ आपके भी फ़ोन की घंटी बजे। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जो लड़कियां टीनेज में होती है उन्हें ये चीज़ें होने लगती है ना, तो वो है ना इसे प्रॉब्लम मान लेती है और इसका सॉल्यूशन ढूंढने लगती है। फ्रेंड्स, सबसे पहले इसका आंसर ही दे देती हूँ क्योंकि बहुत लोग है ना डर जाते हैं इस चीज़ को लेके। इसका आंसर है यस, यस पूरा जो साइकिल है ये एब्सोल्युटली नॉर्मल है। आप है ना जो फीमेल होती है वो हमेशा गीला गीला फील करती है। कभी कभी क्या होता है कि मंथ का जो पूरा साइकिल होता है ना, कभी कभी क्या होता है ज़्यादा लीकेज होता है, कभी कभी कम होता है, कभी कभी ड्राई होता है, कभी कभी इसके अंदर वाइटिश कलर का आता है। ये साइकिल किस तरह से वर्क करता है और ये क्यों आता है, ये सारी चीज़ें मैं अभी एक्सप्लेन करती हूँ आपको। सबसे पहले आपको एक चीज़ समझ लेनी है कि जैसे हम वजाइना कहते हैं ना, वो एक कैनल है जो सर्विक्स तक जाती है और जो कि दिखती नहीं है, और जो दिखने वाला पार्ट है ना उसको वल्वा कहते हैं। वल्वा जो है हमें छू, हम उसे छू सकते हैं, क्लीन कर सकते हैं, उसे सफाई कर सकते हैं, पर वजाइना को हम छू नहीं सकते क्योंकि वो अंदर का पार्ट है और उसकी सफाई है ना वो ऑटोमेटिक करता है, वो खुद अपनी सफाई करता है। अब आप सोचोगे वो वजाइना अपने आप को खुद से क्लीन करती है, यस, वो अपने आप को अच्छे से क्लीन करती है। वहाँ पर है ना जो भी अगर बैक्टीरिया जाता है उसे जर्म्स जाता है उसे किल करती है, अपनी साफ़ सफाई करती है। जब वो साफ़ सफाई करती है ना तो एक अलग सा लिक्विड छोड़ती है जिसके वजह से आपको वहाँ पर गीलापन फील होता है। फ्रेंड्स, ये है ना गॉड गिफ्टेड है कि है ना फीमेल वजाइना को कभी क्लीन करना नहीं पड़ता, वो ऑटोमेटिक अपना है ना क्लीनिंग प्रोसेस जो कर लेते हैं, हमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, वो अपना क्लीनिंग प्रोसेस खुद करते हैं। उस पार्ट को क्लीन करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, पर हमें क्लीन करना है वल्वा को। जब ये सारा पार्ट जो है बाहर आता है ना तो उसे आप है ना बेस सिंपली पानी से क्लीन कर दीजिएगा। अपने हाइजीन का जो है वो हमेशा मेंटेन रखिएगा, क्योंकि अगर ये गीलापन वहाँ पर हमेशा रहेगा तो वहाँ fungal infection, itchiness, redness ये सब रहेगी। अगर आप उसे अच्छी तरीके से क्लीन करोगे तो वो सारे प्रॉब्लम्स नहीं होगी। अब ये हो गया पहला पार्ट। दूसरे पार्ट में आपको बताती हूँ कि वहाँ पर ज़्यादा कभी-कभी लीकेज होता है, मतलब कि ज़्यादा डिस्चार्ज होता है, क्यों होता है? वो इसलिए होता है कि अब कभी-कभी क्या होता है कि हमारे जो वजाइना में बहुत सारा बैक, वो इसलिए होता है कभी-कभी है ना जब सेक्सुअली एक्टिव रहते हैं ना तो उस टाइम पे कुछ इन्फेक्शन जो है वो अंदर चले गए होते हैं या फिर बैक्टीरिया अंदर चले गया होता है, जिसके वजह से वजाइना अपने आप को क्लीन करने के टाइम पे ज़्यादा डिस्चार्ज करता है ताकि वो सारे जो फंगल इन्फेक्शन या फिर कुछ भी हो इन्फेक्शन हो, वो बाहर निकल जाए। और उस टाइम पे आप नोटिस करोगे कि आपका जो लीक है, लीकेज जो हो रहा है, डिस्चार्ज हो रहा है, वो येलोइश हो रहा है, वाइटिश हो रहा है या फिर बहुत ज़्यादा स्मेल आ रही है। तो भी ये नॉर्मल है, आपको ना डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। अपनी वो क्लीनिंग करने के टाइम पे वो है ना अच्छे से क्लीन कर रहा है और आपका जो चीज़ें हैं वो ठीक कर रहा है। पर अगर आपको उस डिस्चार्ज के साथ साथ कुछ ब्लड जैसा दिखे तब आपको डॉक्टर के पास जाना है, क्योंकि अगर है ना ब्लड दिख रहा है तो मतलब कि है ना कुछ रैशेस हुआ है या फिर कटा फटा है, इस वजह से। आज का वीडियो यहीं तक था, होप सो अच्छा लगा रहेगा। अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड रिलेटिव के साथ इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मैं Pihu Prince, यहाँ तक वीडियो देखा है तो धन्यवाद। चलिए बाय।